हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ रज़त गुल आप दिखने टाकार जै आज इस व्लिए में हम करने वाले हैं रैडमी वाइटू की अन्बोक्सिंग जो के रैडमी एस्टू के नाम से चाइना में लॉंच हुआ था और इंडिया में अभी रैडमी वाइटू के नाम से आ चुका है पीछे की तरफ यहां पर कुछ स्पैस्फिकेशन्स दिखी गई हैं जिनको आप पढ़ सकते हैं आपर कुछ और स्पैस्फिकेशन्स भी यहां पर मेंशन की गई हैं डेडिकेटर एश्डी कार्ट सोट, 3000 mH की बैटरी फेस, अलब फिंगरप्रिंट सेंसर और MIUI 9 मेर इंडिया भी यहां पर दिखा गया है जसके आप देख सकते हैं रैपर को अगर आप उतारेंगे, बोक्स को अगर आप खोलेंगे, सबसे पहले आपको देखने के लिए मिलता है Redmi Y2, जो के मैंने डार्क ग्रे कलर में यहां पर ओडर किया है, 3GB, 32GB वाला इव वरियंट है अगर आप फोन को देखेंगे, दिखने में काफी सुन्दर रखता है उपर और नीचे की तरफ यहां पर ब्लैक कलर की एंटीनल लाइन्स हैं, जो के थोड़ी सी अलग दिखती है और फोन की तरफ में बात करूं काफी लाइट वेट है फोन को एक पर साइट पर रखतें हैं और देखते हैं कि box में हमें क्या क्या देखने के लिए मिलता है सबसे पहले यहां पर warranty card है, और को cushervernals है उसके पाद यहां पर आपको एक soft case देखने के लिए मिलता है जिसकी quality ठीक ठीक होती है लेकिन ये phone को काफी इच्छे से cover कर लेता है camera का bulge भी यहांपर काफी इच्छे से cover हो गया है इसके बाद यहांपर आपको एक wall adapter देखने के लिए मिलता है जिसकी rating आपको 5 wall 2 amperes की देखने के लिए मिलती है तो fast charger नहीं है last में आपको देखने के लिए मिलती है एक primary microphone है उसी के साथ एक loud speaker grill आपको देखने के लिए मिलती है left side पर यहांपर आपको देखने के लिए मिलती है SIM tray जो के dedicated micro SD card sword के साथ आती है यहांपर आप देख सकते है friends 3 swords आपको यहांपर देखने के लिए मिलते है right side में आपको volume rockers और power की देखने के लिए मिल जाती है पीछे की तरफ अगर आप देखने के तो 12 प्लस 5 में आपको देखने के लिए मिलती है MI की branding भी यहांपर देखने के लिए मिलती है आगे की तरफ यहांपर आपको एक protective case लगा के दिया गया है जिसको हम उतार लेते हैं यहांपर 5.996 की HD plus display आपको देखने के लिए मिलती है उपर यहांपर है 16 प्लस का camera एक earpiece उसी की साथ यहांपर notification light और LED flash light भी देखने के लिए मिल जाएगी फोन को हम कर लते हैं turn on इसको मैं कर लता हूँ यहांपर जल्दी से setup उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ फोन में आपको क्या क्या देखने के लिए मिलता है finally यहांपर phone जो है वो turn on हो चुका है इसको हम कर लते हैं unlock pattern से और यहांपर अगर आप देखेंगे सबसे पहले हम चल जाते हैं settings में और about phone में देखेंगे के कौन सा MIUI का version है यहांपर आप देख सकते हैं MIUI Global 9.5 आपको देखने के लिए मिलता है तो यहांपर एक अच्छी चीज़ है उसके साथ आप RAM यहांपर देख सकते हैं यहांपर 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 बहुत कम टाइम लगता है और फोन जो है वो अनलोक हो जाता है जल्दी से हम फेस अनलोक को भी सेट अप कर देखते हैं देखते हैं फेस अनलोक यहांपर कैसा देखने के लिए मिलता है यहांपर फेस अनलोक सेट अप हो चुका है और यहांपर अगर आप देखेंगे फ्रेंड्स काफी इच्छे तरीके से फेस अनलोक काम भी करता है यहां पर मैं fingerprint sensor को use नहीं करा हूँ जैसे ही मैं phone को भी करता हूँ phone जो है वो बड़ी तेजी से unlock हो जाता है तो face unlock और fingerprint sensor दोनों ही चीज़ें हाँ पर काफी इच्छे से काम कर रही है और MIUI 9.5 है तो इसमें आपको काफी सारे नई features भी देखने के लिए में जाते हैं full screen display है जिसको आप यहां से own कर सकते हैं उसके बाद आप यहां पर in buttons को disable कर सकते हैं और full screen gestures को use कर सकते हैं phone में browse करने के लिए इन gestures के बारे में आपको पता होगा यहां पर कैसी देखने के लिए मिलती है camera's यहां पर काफी अच्छे आपको देखने के लिए मिल रहे है और AI का integration भी आपको देखने के लिए मिल रहा है तो एक photo अगर हम क्लिक करने की यहां पर try करें पीछे की तरफ आपको 12.5 के dual rear cameras देखने के लिए मिलते है quality यहां पर अगर आप देखेंगे यह तो simple photo मेंने क्लिक की है काफी ची यहां पर आ चुकी है उसी की साथ यहां पर आपको portrait mode भी देखने के लिए मिलता है और यहां पर अगर आप देखेंगे जो problem आपको Redmi Note 5 Pro में देखने के लिए मिल रही थी वो मेरे हिसाब से अभी यहां पर भी देखने के लिए मिल रही है यह problem हाला के 9.5 के update में वहां पर fix हो चुकी थी जैसे ही आप portrait mode में जाते हैं थोड़ा zoom आपको camera में देखने के लिए मिल जाता है I hope कि यह problem यहां पर भी बहुत जल्दी सोल हो जाएगी अगर आप चल जाएंगे वीडियो mode में सबसे पहले वीडियो की settings में हम जाकर देखते हैं कि कौन सा mode यहां पर support करता है तो यहां पर अगर आप देख पाएंगे सबसे पहली चीज़ जो important है वो है image stabilization image stabilization को option आपको देखने के दिए मिलता है जो कि बहुत अच्छी चीज़ है उसी के साथ अगर आप यहां पर quality की बात करें तो यहां पर देख सकते हैं 4K support नहीं करता है phone full HD तक maximum support करता है front camera की अगर आप बात करने front camera की video resolution भी हम check out कर देते हैं यहां पर अगर आप देखेंगे front camera में भी EIS support करता है उसी के साथ video quality यहां पर भी full HD तक supported है इस phone की overall अगर मैं बात करूं friends मेरे हिसाब से 10,000 की price में एक बहुत अच्छी option है 5.99 inches की 18-9 वादी HD plus display जो के काफी इच्छी है cameras जो के आपको पीछे की तरफ 12 प्लस 5 के dual rear cameras आगे की तरफ 16 अपसल का camera दोनों ही तरफ AI का integration यह भी है काफी interesting option है उसी के साथ fingerprint sensor और face unlock भी हम पर काफी अच्छी से काम करते है phone दिखने में भी काफी सुन्दर है तो मेरे हिसाब से यह phone काफी अच्छी option है उसी के साथ यहां पर आपको dedicated micro SD card sort भी देखने के लिए मेरे है तो मेरे हिसाब से 10,000 की price में काफी अच्छी option है अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही friends अगर आपकोई वीडियो स्चिल के तो को लाइक करना भी कुल मत भूलेगा कुछ स्वाल स्वाब हैं आप में इसे कमेंट से बता सकते हैं इस वीडियो को दिखने के आपका बहुत बहुत है नवाद friends